युवाओं द्वारा देश भर में वैलेंटाइन डे बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया गया, लेकिन इंदौर की एक सामाजिक संस्था ने वैलेंटाइन डे को दंपत्ति दिवस के रूप में मनाया। वहीं संस्था द्वारा युवाओं को संदेश भी दिया गया कि रिश्तों को मजबूत कैसे बनाएं, इसके लिए बुजुर्गों से प्रेरणा लें। इंदौर में आज वैलेंटाइन डे को एक अलग तरीके से मनाया गया। एक सामाजिक संस्था ने आज के दिन को दंपत्ति दिवस के रूप में मनाया और युवा पीढ़ी को सीख दी कि वह भी अपने रिश्ते में मजबूती लाए और सिर्फ एक दिन का साथ नहीं बल्कि जिंदगी भर का साथ निभाए। दरअसल इंदौर की एक सामाजिक संस्था के द्वारा वैलेंटाइन डे को दंपत्ति दिवस के रूप में मनाया गया, जिसमें उनके द्वारा दंपतियों का सम्मान किया गया जिन्होंने जीवन के तमाम उतार चढ़ाव के बाद भी एक दूसरे के साथ रहे।
आज वैलेंटाइन डे पे मेरा सभी लोगों को, बच्चों को निवेदन है कि इस मिश्रा जी और इनकी जो टीम ने जो संदेश आप लोगों को दिया है, यह संदेश यह है कि आप आधुनिक तरीके की बजाय हमारे जो परंपरा परंपरागत जो रिश्ते हैं उनको निभाने की कला बुज़ुर्ग दंपतियों से सीखें, कैसे उन्होंने अपने जीवन को सफल बनाया है। आज का जो दौर है, इस दौर में लोग आधुनिक जीवन जी रहे हैं। हमें पुराने लोगों के संस्कारों को ग्रहण करके ही आगे बढ़ना चाहिए और हमारे रिश्तों को मजबूत रखना चाहिए, चाहे वो पति पत्नी के रिश्ते हों, चाहे वो माँ बाप से रिश्ते हों, चाहे भाई बहन के हों, या परिवार के अन्य रिश्ते हैं। कुछ संघर्ष करते वक्त एक दूसरे को सहन करें, गहराई से रहें। यही मेरा लोगों को संदेश है। शुभकामनाएं हैं।
सामान्यतः चौदह तारीख को एक स्नेह दिवस वैलेंटाइन डे के रूप में लोग मनाते हैं, लेकिन मेरे मन में कुछ वर्षों पहले ख्याल आया कि यह एक प्रेम का संदेश जो इजहार करते हैं, उसके बाद जब पति पत्नी बनते हैं तब अपने ईगो के, अपने स्वभाव के कारण ये रिश्ते विच्छेद कर लेते हैं। तो मैंने मैं क्यों ना एक इस दिन को हमें दंपत्ति दिवस के रूप में मनाया जाए और वह दंपत्ति जिन्होंने पचास साल, साठ साल, सत्तर साल एक साथ गुजारे, उतार चढ़ाव इनके जीवन में भी आया होगा, ऐसा नहीं। तो मैं दंपत्ति दिवस के रूप में सेलिब्रेट करता हूं और आज मैं बड़ा सौभाग्यशाली महसूस कर रहा हूं कि हमारे हरिनारायण जी दीक्षित, आयु उनकी 89 ईयर, धर्मपत्नी आयु उनकी 86 ईयर और बासठ वर्ष पूरे कर चुके दंपत्ति के। तो मैं आपके माध्यम से, आपके टीवी के माध्यम से संदेश देना चाहता हूं युवाओं को कि आज लाख आप गुलाब लेकर एक दूसरे को प्यार का इजहार कर रहे हो, पर जब आप पति पत्नी बने तब रिश्तों में गहराई रखें, मजबूत रखें और इनसे इंस्पायर्ड हो जो शादी करके बासठ बासठ साल एक साथ रहना है। छोटे छोटे मन विवाद, ईगो, स्वभाव, मन पसंद नापसंद के कारण हम रिश्ते कमजोर कर देते हैं, डाइवर्स ले लेते हैं। तो मेरा आप लोगों को आज दंपत्ति दिवस के रूप से माध्यम से यही संदेश है कि आप जब पति पत्नी बने तो इंस्पायर्ड इन लोगों से हो जिनकी शादियां हुई।
इस दिन को मनाने के पीछे उनका उद्देश्य है कि आज की युवा पीढ़ी इन दंपतियों से सीख ले और अपने रिश्ते को मजबूती और इस दिन को केवल एक दिन का नहीं बल्कि जीवन भर का इसमें साथ निभाए। Bureau report, MP news TV, Indore.